भारत में हिंदू शास्त्रों के अनुसार गाय को भगवान और माता का दर्जा दिया गया है। शास्त्रों के अनुसार गाय हमारे लिए पूजनीय है। गाय को मां का दर्जा इसलिए दिया गया है क्योंकि जिस तरह मां अपने बच्चे को दूध देती है उसी तरह गाय सिर्फ अपने बछड़े के लिए ही नहीं बल्कि हमारे लिए भी अपना दूध देती है। गाय के दूध में शक्ति मां के दूध के समान होती है, इसलिए हम गाय को गौ माता कहते हैं। आज भी हम गाय की पूजा करते हैं और माना जाता है कि गाय में देवी का वास होता है। पहले जानते हैं सपने में गाय देखना कैसा होता है। हिंदू शास्त्रों के अनुसार सपने में गाय देखना बहुत ही शुभ और लाभकारी माना जाता है। सपने में गाय देखना धन और सुख शांति मिलने का संकेत है। सूर्यदेव आप पर प्रसन्न है और आपके स्वप्न में गाय के रूप में प्रकट होकर आपको आशीर्वाद दे रही है। व्यापार के साथ साथ आपका घरेलू जीवन भी काफी अच्छा रहने वाला है। ऐसे में सपने में गाय देखने का मतलब शुभ माना जाता है। तो चलिए जानते हैं सपने में गाय पीछे पड़ जाना। यदि सपने में कोई गाय आपको मारने के लिए आपके पीछे दौड़ती है और आप उस गाय के सींग से बच जाते हैं तो यह सपना इस बात की ओर संकेत करता है कि आप आने वाले समय में किसी बड़े खतरे से बचने वाले हैं। यदि आप गायों को आपस में लड़ते हुए देखते हैं तो इसका अर्थ है कि आने के कुछ ही समय बाद आपके घर में कोई बड़ी लड़ाई होने वाली है, जिससे आपको बहुत अधिक शारीरिक क्षति होने वाली है। इसके कारण आपको अस्पताल में भर्ती भी होना पड़ सकता है। इसके अलावा गाय आपके पीछे दौड़ती है, लात मारती है तो इसका मतलब है कि आपके घर में धन की समस्या आने वाली है। धन हानि भारी हो सकती है, इसलिए कुछ समय के लिए पैसों का लेन देन नहीं करना चाहिए और जहां तक हो सके बिजनेस या अन्य जगहों पर पैसे का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। सपने में गाय आपके पीछे दौड़ती है। गाय आपको सपने में लात मारती है। गाय सपने में लात मारती है, यह एक अशुभ संकेत है।